जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, हाजिर हैं आपका राशिफल लेकर। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, आज बात करेंगे शनिवार सात सितंबर का दिन आपके लिए क्या लेकर के आया है। तो आइए राशिफल जानने से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज शनिवार सात सितंबर 2024, भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि, विक्रमी संवत दो हज़ार इक्यासी। आज का सूर्योदय छह बज के दो मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त छह बज के पैंतीस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन तुला राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि तुला होगी। बात करेंगे मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के इकतीस मिनट से सुबह पाँच बज के सोलह मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के चौवन मिनट से बारह बज के बारह बज के चौवालीस मिनट तक। आज विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के चौबीस मिनट से शाम तीन बज के चौदह मिनट तक। आज के दिन अमृतकाल का समय रहेगा सुबह पाँच बज के अड़तीस मिनट से लेकर आठ सितंबर को सात बज के छब्बीस मिनट सुबह तक। आज के दिन रवि योग बना हुआ है सुबह छः बज के दो मिनट से लेकर दोपहर बाद बारह बज के चौंतीस मिनट तक। आज सर्वार्थ सिद्धि योग बना है बारह बज के चौंतीस मिनट दोपहर बाद से लेकर आठ सितंबर को छः बज के तीन मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा नौ बज के दस मिनट सुबह से लेकर दस बज के पैंतालीस मिनट सुबह तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती। अब बात करते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो सिंह राशि के दोस्तों, आज कार्यस्थल पर स्थिति अनुकूल रहेगी, लेकिन कुछ भी बोलने से पहले आपको सावधान रहना चाहिए। आप कुछ कहना चाहते हैं लेकिन कुछ और कहेंगे, इससे आपके आसपास के लोगों को कुछ गलतफहमी हो सकती है। परिवार के किसी काम से बाहर जा सकते हैं। छोटे व्यापारियों के लिए दिन ठीक रहेगा। आप किसी दूसरे व्यक्ति के सहयोग से अपना काम बढ़ाने के बारे में सोच सकते हैं। विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिल सकती है। समय के सदुपयोग से आज आपको बहुत लाभ होगा। आज आपका ज्ञान और हास्य आपके आसपास के लोगों को काफ़ी प्रभावित करेगा। आप अपनी मानसिक स्थिति में उल्लेखनीय सुधार देख सकते हैं। यात्रा करने के लिए दिन आपके लिए बेहद खास रहने वाला है। आज आपका अनुभव अच्छा रहेगा। संबंधों में सुधार के योग दिखाई दे रहे हैं। सभी का सम्मान करें। छात्रों के लिए दिन बेहद खास रहेगा। व्यापार और नौकरी में अच्छी स्थितियां बन सकती हैं। सिंह राशि के दोस्तों, परिवर्तन और आत्मनिरीक्षण इस अवधि के दौरान सफलता की कुंजी साबित होंगे। आज आपको गुणवत्ता और प्रदर्शन पर और भी ज़्यादा जोर देना होगा। आपके गहरे विचार आपको सभी समस्याओं की जड़ तक काटने में मदद करेंगे। हालांकि पिछली साझेदारियां आपके लिए एक बड़ी निराशा साबित हो सकती हैं, फिर भी कोई नया काम आपके पक्ष में जा सकता है। परिवार के सदस्यों के प्रति अपने व्यवहार में सावधानी बरतें। विवाह संबंधी बात तय करते समय बहुत सावधान रहें। आज आपको करियर के मामले में कोई बड़ी सफलता हाथ लगेगी। करियर क्षेत्र में धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। आज आप कुछ ऐसे लोगों से जुड़ेंगे जो आपकी हर तरह के से मदद करने के लिए तैयार रहेंगे। कारोबारियों को बेहतर अवसर मिलेंगे। आपके परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। घर के कामों में आपको रिश्तेदारों से सहयोग मिल सकता है। आपका कोई जरूरी काम तुरंत पूरा हो जाएगा।
आज के दिन धार्मिक कार्यों में व्यस्तता बढ़ेगी। कुछ लोगों के लिए आकस्मिक यात्रा व्यस्त और तनावपूर्ण होगी। कार्यस्थल पर कार्यभार में तेजी से वृद्धि देखने को मिल सकती है। साथ ही कार्य क्षेत्र में किसी साजिश का शिकार भी हो सकते हैं। आपको हर तरह की मानसिक शांति मिलने वाली है। रुका हुआ धन वापस मिलने की संभावना है। राजनीति से जुड़े लोगों के लिए यह दिन बहुत शुभ कहा जा सकता है। सिंह राशि के दोस्तों, आज आपको कार्य क्षेत्र में वृद्धि के कुछ नए मौके मिलेंगे। आपको उधार दिया हुआ पैसा अचानक वापस मिलेगा। जीवन साथी के साथ डिनर करने के लिए जा सकते हैं और रिश्तों में सकारात्मकता आएगी। आज अचानक कोई रिश्तेदार आपके घर आ सकता है। इससे घर के माहौल में कुछ बदलाव देखने को मिलेगा। बच्चे बहुत खुश दिखेंगे। वेब डिजाइनरों के लिए दिन बहुत अच्छा है। आप किसी नई साइट पर काम कर सकते हैं। व्यापार के क्षेत्र में बड़े लोगों से मिलने में मदद मिलेगी। आपकी प्रगति निश्चित है। आज आपका दिन सुकून भरा रहेगा। मनोरंजन और पढ़ाई के क्षेत्र में समय व्यतीत होगा। आपके काम को लेकर कोई नई योजना भी बना सकते हैं। साथ ही अपनी सोच सकारात्मक रखें। किसी विश्वसनीय व्यक्ति का सहयोग भी आपको मिल सकता है। इससे प्रगति का मार्ग प्रशस्त होगा। दूसरों को समझने के लिए दिन बहुत अच्छा है। आज एक तरफा प्यार आपके लिए काफ़ी खतरनाक साबित होगा। सड़क पर बेकाबू होकर बाहर न चलाएं और अनावश्यक जोखिम लेने से बचें। तो सिंह राशि के दोस्तों, ये था आज आपका दैनिक राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय श्री राम।